सो हेलो गाइज आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ पावल का पावर पंच कैसे मारते हैं तो वीडियो को पूरा देखे आप अच्छे से सीख जाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस मोड सेलेक्ट करेंगे सबसे पहले यहाँ से पावल सेलेक्ट कर लेंगे अजिसमाज हमको करना क्या है क्रोल से बाते हैं इसके बाद हमको क्या करना है सबसे पहले हम ट्रैंगल बटन को दबा कर रखेंगे इस तरह से दबा कर ही रखेंगे इसको फिर हम लेफ्ट जाने वाला बटन दबाएंगे और फिर राइट जाने वाला पीछे जाने वाला बटन दबाएंगे और स्क्वार बटन और पीछे जाने वाले इस बटन को एक साथ दबा देंगे ऐसे एक बार दुबार देखे पीछे जाने वाला और स्क्वार बटन दबाना एक साथ और ट्रेंगल बटन हम लगातार दबागर रखेंगे इस तरह से यह दबा रहेगा और स्क्वार और पीछे जाने वाला बटन एक साथ दबाना है ऐसे और इसके बाद है कि यह सेकिंड मूव भी खेलता है ट्रेंगल बटन रखना है पीछे जाने वाला बटन और स्क्वार बटन एक साथ दबाना है आगे बढ़ने वाला बटन दो बार दबाना है ऐसे एक बार दुबाने देखे ट्रेंगल बटन दबा के रखना है पीछे जाने वाला और स्क्वेर बटन दबा देना एक साथ और फिर आगे बढ़ने वाला बटन दो बार दबाना है एक साथ ऐसे देखिए उम्मीद है कि आप लोग पावर पंच मारना सीख गए होंगे अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी है तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बैल को दबा कर रॉल पर क्लिक कर ले ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुश सकें और कुछ और भी सीखना हो तो आप सीख सकें और अगर आपको कुछ और सीखना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता है मैं उस पर भी वीडियो बनाए रिकोसिस करूँगा थैंक यू पर वाचिंग वीडियो सीव मैं नेक्स्ट वीडियो तिल दन कीप प्लेइं